तो आज हम INDIAN BIKES DRIVING 3D की सिटी में ढूँढने जा रहे हैं ये सारे छोटे छोटे लोकेशन जो कि हमारे शहर में अलग अलग जगह पर और अलग अलग लोकेशन छुपा करके रखा गया है। तो आज हम इसको ढूँढने जा रहे हैं, तो चलते हैं फिर।
This video is only for entertainment.
तो यार आप लोगों को गाइस पता ही होगा कि हमारी सिटी पे जो कि अलग अलग जगह पर और अलग अलग लोकेशन जो कि बहुत सारे लोकेशन छुपा करके रखा गया है। तो आज हम उस लोकेशन को फाइंड करने जा रहे हैं। पहला लोकेशन जो हमारा है वो एयरपोर्ट के एक बिल्डिंग के अंदर, जो कि देख सकते हो ये हमारा जो है ना कंस्ट्रक्शन साइट, उसको मिनी कंस्ट्रक्शन साइट बना दिया गया है और उसको जो कि एयरपोर्ट के अंदर वाले एक बिल्डिंग के अंदर छुपा करके रखा गया है। तो पहला लोकेशन तो हमारा वो है, उसको हमें फाइंड करना है आज के इस वीडियो में। तो पहले मैं पहुंच चुका हूं एयरपोर्ट पे और एयरपोर्ट के ये जो सामने दिख रहा है ना, यही वो बिल्डिंग है जिसके अंदर था। लेकिन यार ये तो लॉक है यार, हमें इसका चाबी चाहिए इसको लॉक खोलने के लिए। तो पर ये लोकेशन हमें जा रहा है जो कि इसके चाबी का है और ये तो कार शोरूम के अंदर का है। यार अब हमें चलना पड़ेगा कार शोरूम में ये चाबी को लाने के लिए। यार जब भी मैं कुछ अच्छी चीज़ फाइंड करने जाता हूँ ना, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम या दिक्कत हो ही जाता है। तो यार अब मुझे जाना पड़ेगा कार शोरूम में। कार शोरूम में जाने के बाद हमें वहाँ से जो कि ये चाबी लाना है और पता नहीं वो कार शोरूम का मैनेजर जो है वो मुझे चाबी लेने देगा या फिर नहीं। अबे यार ये क्या गाइज, यहाँ पर एक ट्रक, ये लैम्बोर्गिनी और दो दो थार रखा हुआ यार, जो कि अलग-अलग कलर का रखा हुआ है। भाई ये क्या हो चल रहा है हमारे इस कार शोरूम के अंदर। तो यार मैं चलता हूँ और जा कर के चाबी लेकर के आता हूँ, पता नहीं वो देगा या फिर नहीं। तो यार ये वो रखा हुआ है चाबी, लेकिन यार ये जो मैनेजर है इस कार शोरूम का, यार ये तो चाबी देने से साफ मना कर रहा है मेरे को। तो गाइस इसने मुझे जो कि ये कह रहा है कि दो थार जो कि है उसको हमें वो जो ट्रक है उसको लैम्बोर्गिनी के ऊपर से चढ़ा करके अंदर लोड करना है। और दो लोकेशन जो कि इसने मुझे बताया है, एक पेट्रोल पंप और दूसरा जो है पुलिस स्टेशन, इसमें हमें ये दोनों थार को पहुंचाना है। तो यार मुझे अगर मैंने इसको पहुंचा दिया, यानी कि इसका जो थार है दो दोनों का अगर मैंने डिलीवरी सही से कर दिया तो ये मुझे चाबी दे देगा। तो यार पहली दफ़ा, और यार थार इसके ऊपर चढ़ पाएगी कि नहीं यार गाइज, आप लोग कमेंट में बताना यार। तो इस दान मैं ट्राई करता हूँ, मुझे लगता है चढ़ जाए शायद से। भाई ये देख लो यार थार है जो कि एकदम आसानी के साथ गाइस चढ़ चुका है। बात बाकी कोई और कार रहती ना तो मुझे नहीं लगता कि इसके ऊपर चढ़ भी पाती। तो यार देख लो गाइस, इसके ऊपर मैंने लैम्बो एक थार लैम्बोर्गिनी के ऊपर से ट्रक पे लोड कर दिया है।
जो कि वो वाला जो थार है ना ब्लैक कलर का, वो मुझे पुलिस स्टेशन के अंदर पहुंचाना है। और ये जो रेड कलर की थार है ये हमें पेट्रोल पंप पे पहुंचाना है। तो यार ये जो रेड कलर की थार है ये चार्जा भाई, अबे यार ये तो अटक गया भाई, अबे निकल गया गाइज यार, ये निकल चुका है इसके अंदर से। और अब इस दफ़ा मैं चला दूंगा। और ये देख लो फाइनली दोनों थार को मैंने इस ट्रक के ऊपर लोड कर दिया है। और अब इसको ले कर के चलते हैं इसके लोकेशन पर जहां पर मुझे इसको पहुंचाना है। अबे यार इसके चक्कर में मैं गिर भी गया हूं यार, काफ़ी ज़्यादा चोट भी लग चुकी है। और यार साथ ही देख लो गाइस एक एक्सीडेंट भी हो चुका है, जो कि यार एक बंदा चिल्ला रहा है भाई, ये वो वो यार ये चिल्ला रहा है कि यार तुम्हारी गलती है भाई, मैंने इसको कुछ किया भी नहीं, मेरी ट्रक यानी कि ये जो ट्रक है कब से लगा हुआ है यार, ये मेरे ऊपर ही चिल्लाया जा रहा है भाई, ये ले तू भी ठोका जाए यार। तो मैं ये देख लो गाइस ये भी गया यार, बहुत ज़्यादा ये बोल रहा था भाई, तो इसको मैंने ठोक दिया। अब चलते हैं यार इसके लोकेशन पर, इसको पहुंचाते हैं। पहले तो मैं पेट्रोल पंप पे पहुंच चुका हूं, यहाँ पर मुझे रेड थार देना है। तो यार रेड थार को मैं यहीं पर उतार देता हूँ। यहाँ पर पेट्रोल पंप पे मुझे कोई दिख क्यों नहीं रहा भाई, कौन इस ये वाला डिलीवर लेने वाला है? तो यार उसने तो मुझे बताया नहीं है। मैं काम करता हूँ कि यहाँ पर पेट्रोल पंप के पास वहाँ पर जो है ना वो उस जगह पर मैं इसको लगा देता हूँ और चलता हूँ। यार वैसे भी मुझे मैं पुलिस स्टेशन पर पहले जा सकता था, लेकिन यार रेड थार जो है वो यार पहले इसके ऊपर रखा हुआ है, मतलब कि लास्ट में, तो इसको मुझे पहले उतारना पड़ेगा, क्योंकि यार बार बार उतारना और चढ़ाना जो है ना उसके लिए यार मुझे एक फिर से लैम्बोर्गिनी चाहिए, वो मेरे पास है नहीं, क्योंकि यार इतना ऊंचा इसका जो है ना ये इसके ऊपर ऐसे थार चढ़ भी नहीं पाएगी, या कोई भी कार हो वो चढ़ भी नहीं पाएगा। तो यार पहला डिलीवर जो है ना गाइस मैंने पहुंचा दिया है यहाँ पर पेट्रोल पंप पे। और अब हम चलते हैं जो कि पुलिस स्टेशन में। पुलिस वालों को यार थार का क्या है काम है भाई, यार पुलिस वालों थार का पुलिस वाले क्या करेंगे। अब यार मुझे लगता है कि इसी से वो लोग ड्यूटी करने वाले हैं। तो यार मुझे खैर उससे क्या यार, मुझे हाल ही हाल ही पहुंचाना है ये वाला डिलीवर। अगर मैं जल्दी से पहुंचा देता हूं और जल्दी से मैं जाऊंगा तो मुझे वो जो मैनेजर है चाबी दे देगा। यार पता नहीं अबे भाई यार कितनी ज़्यादा ख़तरनाक मैंने यहाँ पर इस ट्रक को जो कि ड्राइविंग किया और पहुंच चुके हैं इसके अंदर पुलिस स्टेशन में, और पुलिस स्टेशन में पहुंच चुके हैं। यार अब एक काम करते हैं कि यहाँ पर इस थार को उतारते हैं। यार दो गार्ड तो मुझे बाहर दिख रहे हैं, मैं उसको बोल दूंगा और यहाँ पर इस थार को मैं उतार दूंगा। ट्रक के ऊपर मैं चढ़ चुका हूँ यार, यहाँ से मुझे इतने पतले इसके ऊपर चढ़ना पड़ेगा भाई, गिरना मत यार। दो गाइस देख लो कितनी खतरनाक मैंने इतनी पतली जगह पर इसके लोहे पर रॉड पर मैं चल के थार को ड्राइव करते हुए यहाँ से देख लो यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। यार इसने मुझे कहा यहाँ पर लगा दो, तो सर मैंने लगा दिया अपनी तार, आप ले लो। और मैं चलता हूँ यार इस ट्रक को ले करके कार शोरूम में, और कार शोरूम के पास फाइनली मैं पहुँच चुका हूँ। और यार ये भाई, अबे भाई ये कैसे कार चला रहा है यार। तो ये रही वो मेरी गाड़ी, और यार इसका जो है ना कांच भी फूट चुका था। तो मैंने इसको बोल दिया था कि यार मेरी जो कार है उसका कांच रिपेयर कर देने के लिए, देखते हैं क्या है वो लोग की या फिर नहीं। तो यार चाबी लेकर के आ चुके हैं, और ये देख लो इसने मेरी कार का यार कितना खतरनाक जो कि एकदम परफेक्ट एकदम नया कर दिया भाई। इसने लगता है धो करके इस पर यानी कि पॉलिश वगैरह कर दिया है। मैं जल्दी से जल्दी आ चुका हूँ एयरपोर्ट पे, और एयरपोर्ट के अंदर वाले उस बिल्डिंग का जो कि चाबी मुझे मिल चुका है। यार इसका लॉक मैं खोल करके उस वो जो कंस्ट्रक्शन एरिया जो था ना छोटा सा, यानी कि मिनी कंस्ट्रक्शन एरिया, मुझे वो यही मिलने वाला है। तो यार जल्दी से लॉक खोलते हैं, और मैं पहुंच चुका अंदर। और फाइनली गाइस आप लोग देख सकते हो कि ये जो कंस्ट्रक्शन एरिया है यहाँ पर देख लो आधी अधूरी ब्रिज एकदम पूरा एकदम क्लियर वैसा ही का वैसा ही है, जो कि हमारा बड़ा वाला जो कंस्ट्रक्शन एरिया है इसको लेकर के मैं घर पे आ चुका हूँ और इसको यहीं पर रख देते हैं और चलते हैं फिर जो कि अब मुझे पता यानी कि मैंने एक कार जो कि अपनी ओल्ड हाउस में रख दिया था, यानी कि रिमोट कंट्रोल कार, और वो यहाँ पर इस वाले टेबल के ऊपर रखा हुआ है। यार चलते हैं, ये जो है ना ये निसान जीटीआर कार है, और ये वो ये जो कार है ये मिनी निसान जीटीआर कार है, और इसको लेकर के आते हैं अपने ओल्ड हाउस से। तो यार कार जो है ना गलत जगह से मैं पार्किंग कर दिया था, यानी कि राउंड घुमा दिया था, और यहाँ पर मैं पहुँच चुका हूँ। सामने देख सकते हो कि मेरा ओल्ड हाउस यहीं से येलो कलर का दिख रहा है। तो यार जल्दी से जल्दी चलते हैं, यहाँ पर अपनी कार रोकते हैं यार, और चलते हैं इसके अंदर से, जो कि मुझे अच्छे से याद है लोकेशन का, जो कि ऊपर वाले फ्लोर के ऊपर रखा हुआ था वो ब्रिज पर। यार मैं पहुंच चुका हूं ऊपर, और सामने ये रहा, तो कार को मैंने ले लिया है और अब चलते हैं नीचे जल्दी से और उसको चलाते हैं। तो यार मैंने सारा सेटअप कर लिया है, यहाँ पर देख सकते हो कंस्ट्रक्शन एरिया जो कि पूरा का पूरा वैसा ही है एकदम। अरे बड़े वाले कंस्ट्रक्शन एरिया के नहीं। और ये देख सकते हो गाइस कि हमारी जो निसान जीटीआर है भाई कितनी खतरनाक की ड्रिफ्ट मार रही है यार इस वाले कार रेसिंग में। और ये देख सकते हो गाइस कि हमारा ये जो क्रेन है ना एकदम खतरनाक वर्क कर रहा है यार। ये जो है ना वर्क करना काम कर दिया, मतलब कि इस साइड से उस साइड एकदम ये जो है ना कंटेनर को ले जा रहा है। तो यार अब मुझे पता चला कि हमारे सिटी में जो है ना एक और लोकेशन जो कि छुपा करके रखा गया है यार, वो लोकेशन क्या होने वाला है। तो यार ये देख लो, ये तो यार हमारा ओल्ड हाउस है, और अभी मैं यहाँ से जो कि कार लेकर के आया था, और भाई अब चलते हैं इस लोकेशन को लाने के लिए, और इसका लोकेशन भी पता हो चुका है। तो यार जल्दी से चलते हैं, वो जो है ना हमारे कंस्ट्रक्शन एरिया के छत के ऊपर रखा हुआ वेयर हाउस के छत के ऊपर तो मुझे वहाँ से फाइंड करने पड़ेंगे। फाइनली मैं कंस्ट्रक्शन एरिया पे आ चुका हूँ अपनी चुक चुक गाड़ी ले करके। और यार यहीं पर रखा हुआ है ये जो है ना, ये जो आप लोगों को वेयर हाउस दिख रहा है तो इसी के ऊपर छत पे रखा हुआ है वो हमारा लोकेशन, जो कि हमारे ओल्ड हाउस का लोकेशन, जिसको मिनी मतलब कि छोटा बना दिया गया है और इस वेयर हाउस के ऊपर रख दिया गया है। यार यहाँ से चढ़ने का तो कोई रास्ता यानी कि कोई सीन शॉट मुझे दिख नहीं रहा है। मैं काम करता हूँ, इस डस्टबिन के ऊपर चढ़ सकता हूँ क्या? यार इस डस्टबिन के ऊपर भी चढ़ के हम इस पर नहीं चढ़ सकते। मुझे एक आइडिया है, यानी कि मैंने जो कि कार शोरूम में जो ट्रक को रखा था उस ट्रक को ले करके आते हैं और यार वो मैनेजर जो है वो मुझे बोलेगा भी नहीं। तो ये है वो ट्रक जिसको मैंने कार शोरूम से उठा लिया है और यार इसने जो कि इस ट्रक को पीछे रख दिया था कार शोरूम के, एकदम दिख भी नहीं रहा था। तो यार मैं इसको लेकर के आ चुका हूँ, यहाँ पर मैं इसको सही पोजीशन पर लगा भी दिया हूँ। और अब मैं इस ट्रक के मदद से यानी कि इस ट्रक के ऊपर चढ़ करके इस वेयर हाउस के ऊपर चढ़ जाऊंगा। चलते हैं फिर इस ट्रक के ऊपर चढ़ते हैं। इस ट्रक के ऊपर चढ़ के मैं चढ़ पाऊँगा कि नहीं यार, इस कंटेनर यानी डिब्बे के ऊपर, टंकी के ऊपर मैं तो चढ़ चुका हूँ और यहाँ से मैं इसके ऊपर चढ़ चुका हूँ। फाइनली गाइस मुझे मिल चुका है ये लोकेशन जो कि हमारा छोटा सा घर है, जो कि ओल्ड हाउस। और यार जिसमें मुझे मैंने पिछली वीडियो में जो कि एनपीसी छोटे-छोटे को फाइंड किया था ना, यार मैं उसको ये जो है ना घर दूंगा और यार ये लोग जो है ना इसको पा करके बहुत ज़्यादा ही खुश हो जाएंगे। तो यार मैं ना इन लोगों को ये जो है ना गिफ्ट में देने वाला हूँ। तो यार ये मैं आ चुका हूँ, इसको मैंने पूरा एकदम सजा दिया है, जो कि इसके अंदर हमारे छोटे-छोटे एनपीसी आ चुके हैं। देखते हैं इसके अंदर क्या उसने रखा है। यार ये तो डॉग है भाई, इतना छोटा डॉग ये लोग कहाँ से लाए? अबे यार इतनी छोटे डॉग भाई, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसके ऊपर किचन में देखते हैं क्या कर रहे हैं ये लोग। भाई ये देख लो, ये तो मुझे मना कर रहा है भाई कि वीडियो मत बनाओ मेरी, वीडियो मत बनाओ मेरी। यार और देखते हैं इन लोगों ने क्या किया। यार लड़की वो जो लेडीज़ थी वो कहाँ यार, इसके अंदर भाई आवाज़ आ रही है। यार ये तो यहाँ पर नहा रही है। अबे यार दरवाज़ा तो बंद कर लेती यार। खैर उससे मुझे क्या, चलते हैं फिर आगे की तरफ। सो गाइस देख सकते हो काफ़ी खतरनाक लग रहा है। इसके अंदर इन लोगों ने रहना भी स्टार्ट कर दिया है। और मुझे पता चला कि हमारे शहर में एक और लोकेशन है जिसको मुझे फाइंड करने पड़ेंगे और वो लोकेशन हमारे पुलिस स्टेशन के अंदर का। यार यहाँ पर डॉग भाई, और इतने सारे डॉग जो कि सिक्योरिटी गार्ड और यहाँ पर यार जो कि हमारा पेट्रोल पंप, यार छोटा सा पेट्रोल पंप है और इसके लिए जो है ना बहुत ज़्यादा ही स्टिक यानी कि सिक्योरिटी रखा गया है। यार यहाँ पर कितने सारे डॉग है गाइस, यार इतने सारे डॉग के बीच से जाना पड़ेगा अभी। यार एक डॉग गया और यहाँ पर दो गार्ड जो कि गन लेकर के खड़े हुए हैं। यार अंदर जो है तीन पुलिस वाला और ऊपर यहाँ पर डॉग थे। यार मुझे इसको मारना पड़ेगा। और यार ये है वो डॉग भाई, जल्दी जल्दी से मुझे इसको मारना पड़ेगा। यार ये देख लो, ये कुत्ते तो भौंकने लग गए भाई। यार पुलिस वाले को पता चल चुका मैं इसको मारता हूँ। यार पुलिस वाले को पता चल गया। यार ये वो आया है गन लेकर के और ये गया और सामने ये भी गया। और यार जल्दी से मैं ये लोकेशन फाइंड करता हूँ। यार जल्दी चढ़ छत पे भाई। फाइनली गाइस ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पर मिल चुका है हमें छोटा सा पेट्रोल पंप। और यहाँ से जो है ना किसी एनपीसी का आवाज़ आ रहा था। यार मैंने इस लोकेशन को ले लिया है और अपनी वैन में रख दिया। यार ये देख लो, ये सारे डॉग है, इन लोगों को वजह से मुझे पता चल जाएगा पुलिस वाले को, तो मुझे इसको ही मारना पड़ेगा। और यार जल्दी जल्दी मुझे इसको मारना पड़ेगा यार, और यहाँ से निकलना पड़ेगा। यार बाहर के पुलिस वाले जो है ना उसको भी पता चल चुका है और वो लोग मुझे मारने के लिए आ रहे होंगे। तो यार मैं जल्दी से चलता हूँ, अपनी वैन के अंदर बैठता हूँ और चलते हैं अपने घर के अंदर। भाई ये देख लो, ये पुलिस वाला आ चुका है। यार इसको ठोक देता हूँ। यार देख लो किस तरीके से मैंने इसको ठोका और ये मर चुका है। और फाइनली गाइज मैं पहुंच चुका हूं अपने घर पे। मैंने इस, इस लोकेशन को जो कि रख दिया है। और यार यहाँ पर एक ट्रक और एक निशान जी टी आर और एक जेड एक्स टेन रखा हुआ है। और यहाँ पर दो छोटे छोटे एन पी सी है जो कि इसमें पेट्रोल डालने के लिए लड़ाई कर रहे हैं भाई, क्योंकि इन दोनों बाइक और कार का जो है ना ड्राइवर ड्राइवर है ही नहीं यार, तो ये किसकी बाइक में पेट्रोल डालेगा। तो गाइस ये थी आज की वीडियो। आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर देना, मेरे चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही मज़ेदार INDIAN BIKES DRIVING 3D की वीडियो देखने के लिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।